बरेली की सड़कों पर उतरा जनसैलाब, मुस्लिम धर्मगुरुओं की अगुवाई में जुटी हजारों की भीड़। मामला बरेली का है, जहां मुस्लिम धर्मगुरुओं की अगुवाई में हजारों की भीड़ इस्लामियां इंटर कॉलेज के मैदान में जुट गई। इस भीड़ ने नरसिंहानंद और Wasim Rizvi के खिलाफ कार्रवाई करने की मांग जारी रखी। भीड़ का कहना है कि नरसिंहानंद ने पैगंबर ए इस्लाम की शान में गुस्ताखी की है, जिसके विरोध में बरेली के हजारों लोग सड़कों पर उतर आए। उन्होंने तिरंगा झंडा और हाथों में तख्तियां लेकर अपना विरोध जताया।
हाल ही में अभी एक video viral हुआ है, गाज़ियाबाद के डासना का एक व्यक्ति का है, मैं उसका नाम नहीं लेना चाहूँगा, ऐसे नापाक व्यक्ति का नाम ही नहीं लेना हम पसंद करते हैं। उसने धर्म का एक चोला पहने हुए, वो शैतानी किस्म का एक शख्स है वो, उसने हमारे महान पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए बेहद घृणित और बेहुदा बयानबाजी की है और अब तक कर रहा है। इसे लेकर मुसलमानों में, बल्कि हिंदुस्तान में ही नहीं बल्कि पूरे पूरे दुनिया में बेहद ही गम गुस्सा है, मुसलमानों में सख्त तकलीफ़ है इस बात की। और आज हम लोग इसी को लेकर दरगाह शाह शराफत मियाँ हुजूर से गाज़ी मियाँ हुजूर के साथ, जो मियाँ पीर मुर्शिद के साहबजादे हैं, यहाँ कलेक्ट्रेट पर आ रहे हैं और यहाँ पर सिटी मजिस्ट्रेट साहब को अपना ज्ञापन देंगे और इसके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की मांग करेंगे, इस पर FIR करवाएंगे।
गवर्नमेंट को ऐसा कानून बनाना चाहिए जो आए दिन इस तरह की जो हरकतें हैं ये सब होना बंद हो जाएं।
लोगों ने लगातार नरसिंहानंद और Wasim Rizvi के खिलाफ कार्रवाई करने की अपनी मांग को जारी रखा। इस दौरान भीड़ ने दोनों के पुतले भी फूंके। उनका कहना है कि Kuran की शान में गुस्ताखी करने वालों को माफ नहीं किया जाएगा। यूपी सरकार में मंत्री Wasim Rizvi के खिलाफ भीड़ की खासी नाराजगी नजर आई। कुछ लोगों ने Swami Narasimhanand और Wasim Rizvi को फांसी तक देने की मांग कर डाली। इस पूरी नाराजगी के दौरान पुलिस का भारी जमावड़ा लगा रहा। पुलिस प्रशासन ने मामले को शांत करने की कोशिश की, लेकिन वह नाकाम रहे। कोरोना के बढ़ते खतरे को देखते हुए इस तरह की भीड़ का इकट्ठा होना भी बड़े सवाल खड़े करता है। Bureau report, team Bharat Khabar.